तो आज हम लोग सब मिले हैं, हम लोग सब आज मिलके ये डिस्कस करते हैं कि जुलाई वाला जो IAI का जो अटेम्प्ट है, IAI July जो हमारा अटेम्प्ट है, उसको हम लोग किस तरीके से अच्छे तरीके से अटेम्प्ट कर सकें एंड ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग का मार्क्स आए एंड हम लोग का <clears throat> जो भी एग्जाम हम लोग चाहते हैं वो हम लोग का एकदम कंफर्टेबली क्लियर हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैं बोलूंगा, जैसे IAI July एग्जाम्स में अभी रफली 20 दिन बाकी है, किसी के में 25 दिन बाकी होगा, किसी के में 24 दिन, किसी के में महीना भर रफली, ठीक है। तो अगर आप सीएम या फिर सीएस के पेपर्स दे रहे हैं तो सबसे ज्यादा जरूरी जो फोकस करने वाली बात रहेगी वो रहेगी पेपर बी में। देखिए पेपर ए कंफर्टेबली क्या होता है, उसमें काफी सारे रिसोर्सेज भी हैं, पास्ट एग्जाम पेपर्स भी हैं, तो पेपर ए में हम लोग को उतना दिक्कत नहीं होता है compare to paper B. Paper B में आपके रिसोर्सेज थोड़े कम हैं, तो मैं हमेशा से ही आपको बोलूंगा कि आज से ही, आज से ही एक जो है one, one exam paper, one exam paper of paper B, माने पूरा एग्जाम कंडीशन में बैठिए। हो सकता है आपको 20 नंबर का आए, 40 नंबर का आए, 60 नंबर का आए, तो आपको एक एग्जाम पेपर पूरा प्रॉपरली देना है, ठीक है। एक एग्जाम पेपर आपको पूरा प्रॉपरली देना है every day for paper B. मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा, अगर मान लीजिए आपका सिलेबस थोड़ा बहुत बचा हुआ है तो सबसे पहले आप सिलेबस कर लीजिए, लेकिन आपको एग्जाम कंडीशन में बैठ के पेपर बी का एग्जाम तो देना ही देना है। पेपर बी के रिसोर्सेस में हमने आपको दिए हैं वाई असाइनमेंट, ठीक है ना, आपके पास में होंगे IAI के पास्ट एग्जाम क्वेश्चन, IAI के पास्ट एग्जाम, IFOA के पास्ट एग्जाम क्वेश्चन, ठीक है, पेपर बी के लिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। उसके बाद में आपके पास में हमारे मॉक पेपर्स होंगे, ठीक है, मॉक पेपर्स होंगे। तो ये सब आपके पास में पेपर, पेपर ए के लिए देखिए क्या है कि हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, लेकिन पेपर बी में इतना जितना है ये हम लोग को प्रॉपरली पूरा करना ही है। एग्जाम में ऐसा हो सकता है कि एग्जाम हल्का डिफिकल्ट आ जाए और, आ, पेपर बी जो है वो आपको 60-70 नंबर का ही बने, तो भी घबराइएगा मत, क्योंकि आप हमेशा रिलेटिव परफॉर्मेंस सोचा करिए, ठीक है। अगर पेपर आपके लिए डिफिकल्ट है तो बाकी सबके लिए डिफिकल्ट है, ये भी जान के रखिए। मार्च के जस्ट बाद जुलाई एग्जाम का प्रिपेयर करना वाज not that easy, लेकिन मैं एक बात जरूर जानता हूं, अगर हम लोग आज से भी अगर अच्छे से पढ़ेंगे ना तो भी सक्सेस हमारे हाथ में है। <coughs> आधे अधूरे मन से बिल्कुल मत पढ़िएगा, 50% एफर्ट से कुछ नहीं होता है। आप मान लीजिए अगर दो अटेम्प्ट में 50-50% एफर्ट देके पढ़े तो आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, लेकिन अगर एक अटेम्प्ट में आपने 100% एफर्ट देके पढ़ाई की तो सक्सेस आपका है, ठीक है। तो सबसे पहला जो मेजर पॉइंट मेरे को क्लियर करना था वो पेपर बी का था। उसके बाद में आते हैं हम लोग पेपर ए में, आते हैं हम लोग पेपर ए में, ठीक है। तो पेपर ए के लिए <clears throat> तो पेपर ए के लिए I just share my screen, ठीक है। तो पेपर ए के लिए IAI का मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं। अब जैसे मैं आ जाता हूं C M C S C B में, ठीक है। C M C S C B का मतलब क्या होता है, सीबी में जैसे आपका सीबी वन टू हो गया तो उसमें तो एक ही एग्जाम होता है ना, तो उस वे से मैं आपको बता रहा हूं मिनिमम आपको पास्ट टेन एग्जाम पेपर्स करने हैं, ठीक है। अब कोई बोलेगा सर मेरा तो रिवीजन नहीं हुआ है, बेटा यही रिवीजन है, यही जीवन है और यही रिवीजन है। आप जब आप पेपर पूरा सॉल्व करेंगे ना तो तीन से चार घंटे में आप पूरा चीज को प्रॉपरली, बेसिकली आप पूरा सिलेबस रिवाइज कर सकते हो। उसमें बहुत सारे डाइवर्सिफाइड टॉपिक से क्वेश्चन आएगा, आपको हिम्मत जुटाना पड़ेगा और आपको हिम्मत जुटा के आपको एग्जाम का बेसिकली एग्जाम कंडीशन में आपको सॉल्व करना पड़ेगा। दस से बारह पेपर मैं बार बार बता रहा हूं, अगर आपने ये नहीं किया then you are planning to fail. दस से बारह अटेम्प्ट का पेपर आपको मिनिमम करना ही पड़ेगा। आज से ही कसम खा लीजिए, आज का तारीख है तेईस, ठीक है। हर ऑल्टरनेट डे में मेरे को एक पेपर ए का एग्जाम देना है, हर ऑल्टरनेट डे में। और जिसका पेपर ए और पेपर बी दोनों है, एक दिन पेपर बी देगा, एक दिन पेपर ए देगा। साढ़े चार से पांच बजे तक जितना पढ़ना है पढ़ लीजिए। पांच बजे एग्जाम कंडीशन में एक एग्जाम आज से आपको डेली देना है। अगर फेल हो गए तो आके मेरे को बता देना कि सर आपने बोला था मैं फेल हो गया, ये देखिए मैंने इतने सारे मॉक्स दिए लेकिन फिर भी मैं फेल हो गया। नहीं हो सकता फेल कोई बच्चा, ठीक है। उसके बाद में क्लास नोट्स, मैंने क्लास में जो करवाया है वो है सर्वोपरि, उससे ऊपर कुछ नहीं है, ठीक है। क्लास नोट्स को आपको पूरा प्रॉपरली रिवीजन करना है, क्लास नोट्स को आपको पूरा प्रॉपरली रिवीजन करना है। क्लास में जो करवा दिया मतलब करवा दिया, ठीक है। ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि उसी से सब कुछ आएगा, लेकिन हाँ आएगा, ठीक है, इतना ध्यान में रखिएगा। उसके बाद में अगर कोई बच्चे के पास में टाइम है और अगर वो अच्छा करना चाहता है एग्जाम में, तो वो क्या कर सकता है, एक्स असाइनमेंट कर सकता है। सर एक्स असाइनमेंट क्या होता है, एक्स असाइनमेंट क्या होता है? एक्स असाइनमेंट आप देखेंगे आपके मटेरियल के पीछे में दिया हुआ है, इंटू वन इंटू टू ऐसे करके पांच दिया हुआ होगा, ठीक है। तो ये जो एक्स असाइनमेंट है ये आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। एक को सॉल्व करने में रफली दो से तीन घंटे लगेंगे। जितना पेपर सॉल्व करेंगे उतना दिमाग खुलेगा, जितना पेपर सॉल्व करेंगे उतना दिमाग खुलेगा, मैं बार बार कह रहा हूं, ठीक है। उसके बाद में, ठीक है, आपको क्या करना है, एमएस वर्ड टाइपिंग।
माने जितना भी सब मैं एग्जाम बोल रहा हूं ना, जितना भी सब मैं एग्जाम बोल रहा हूं, ये सब एग्जाम कंडीशन में आपको देने हैं। मतलब एमएस वर्ड का टाइपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टूडेंट्स जो लोग सीपी वन का एग्जाम दे रहे हैं, CP one, start practising past papers of IAI. Minimum मैं आपको बता रहा हूं बारह से पंद्रह पास्ट एग्जाम पेपर आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। और सीपी वन में there are two exams, A and B, ठीक है। तो एक दिन में टारगेट बना लीजिए कि मेरे को एक दिन में दो पेपर करने हैं, डेढ़ पेपर करना है, तब जाके आप देखेंगे कि आप रिवीजन कर पा रहे हैं। लास्ट बारह से पंद्रह टर्म का पेपर तो आपको करना ही करना है, और उसको आपको एक बार नहीं दो बार पढ़ना है। और ये मैं बोलूंगा उन सब के लिए, ये मैं बोलूंगा उन सब के लिए जो लोग सीएम, सीएस, सीबी का एग्जाम दे रहे हैं। आप मान लो एक बार सॉल्व कर लिए, ठीक है, जो जो क्वेश्चन आपको टफ लगा, जब आप सेल्फ एवेल्युएट करेंगे तो जो जो क्वेश्चन आपसे नहीं बना आपको उसको दोबारा एक बार रीचेक, बेसिकली आपको रीवेरीफाई करना पड़ेगा, उसको रिविजिट करना पड़ेगा एग्जाम के पहले। एग्जाम से तीन चार दिन पहले का स्ट्रेटेजी ये होना चाहिए कि जो जो मेरी गलतियां हैं उसको मैंने एक जगह पे लिख लिया है, अब मैं उसको रिविजिट कर रहा हूं, ठीक है। तो पास्ट एग्जाम पेपर आपको एकदम ध्यान से करना है। पेपर लाइक CM2 इंस्टीट्यूट का मटेरियल बहुत जरूरी है। इंस्टीट्यूट का मटेरियल के ऊपर कुछ नहीं है CM2 के बच्चों के लिए, ठीक है। जो बच्चे, जो बच्चे, जो बच्चे दे रहे हैं एग्जाम सीपी टू और सीपी थ्री का, ठीक है, प्रैक्टिस आपके लिए तो क्लास पूरा कर लिया, क्लास पूरा कर लिया, अब आपको सिर्फ प्रैक्टिस करना है, ठीक है। एक दिन में एक पेपर उठाइए और प्रैक्टिस करिए, खुद से पूरा पेपर पहले बनाने का ट्राई कर लीजिए डेढ़ दो घंटा, जो मन में आ रहा है आप पूरा प्रॉपरली करिए। उसके बाद में क्या करिए, सॉल्यूशन से देख के मिलाइए। आप देखेंगे अगर आप इस मॉडल में काम करेंगे ना तो एग्जाम में आपको उतना प्लानिंग नहीं करना पड़ेगा, मैं ये करूं मैं वो करूं, क्योंकि वो चीज आप पहले दस बार बार प्रैक्टिस कर चुके हैं, आप उस पैटर्न में ढल चुके हैं अब, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखिएगा। उसके बाद में लैपटॉप, प्लीज, माने हर टर्म में मैं आपको बता रहा हूं तीन से चार बच्चों का एक क्वेरी आ रहा है कि मेरा लैपटॉप एग्जाम के बीच में हैंग हो गया। अगर आपको ऐसा लगता है हल्का फुल्का भी कि भाई ये लैपटॉप अब जवाब देने वाला है, पहले से इसको ठीक करा के रख लो, लैपटॉप को पहले से ही ठीक करा के रख लो, ठीक है। और क्या क्या क्वेरी आता है मैं आपको बताता हूं। एडमिट कार्ड, ठीक है, एडमिट कार्ड, कैलकुलेटर ना चलना, ठीक है, टेबल बुक नहीं होना, तो ये सब भाई ऑनलाइन है तो इसका ये मतलब नहीं कि आप लोग फन कर रहे हैं वहां पर जाके। प्रॉपरली पूरा आपको प्रॉक्टर किया जाएगा और आपको उस कंडीशन में एग्जाम देना है। रफ शीट्स होना, ठीक है, रफ शीट्स होना, तो ये सब क्या है ना, जब आप अभी जैसे क्या है IAI दो मॉक लेगा, मॉक वन एंड टू, अभी वो लोग मॉक का अनाउंसमेंट करेंगे, ठीक है। तो मॉक जो IAI इंस्टीट्यूट जो मॉक लेगा, शायद एक ले या फिर दो ले, जितना भी ले, आपको वो मॉक देना है। आप जब मॉक देंगे तब आप उसका पूरा पोर्टल समझ जाएंगे, आपको उसका पूरा पोर्टल समझ में आ जाएगा कि हाँ भैया ये प्रोसेस है, इस तरीके से मेरे को अपना एडमिट कार्ड दिखाना होता है। ऑब्वियसली आप लोग पहले भी एग्जाम दे चुके हैं, बट जस्ट वो मॉक दीजिए, क्या पता पोर्टल में कुछ चेंजेस हो, आपके लैपटॉप में वो टेक्स्ट स्पेक्स नहीं हो, जो स्पेसिफिकेशंस चाहिए उनका पोर्टल, जो एमएसबी पोर्टल है उसको रन करने के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजों का आपको एकदम खास ध्यान रखना है ताकि एग्जाम वाले दिन आप पैनिक ना करो, आधा घंटा पहले से ही लाइन में लग जाना, ठीक है। और अभी मैं आपको बताता हूं आपको क्या करना है, आपको डेली बेसिस में क्या करना है, अपनी गलतियां, मिस्टेक्स, ठीक है, मिस्टेक्स, मिस्टेक्स का एक कॉपी बना लीजिए, मिस्टेक्स का एक कॉपी बना लीजिए और मिस्टेक्स का कॉपी में सारा जो भी गलती हो रहा है, हाँ भाई मैंने ये सम किया, इसमें इसके जगह में मैंने ये ले लिया, इसके जगह में मैंने ये कर दिया, ये गलती हुआ मेरे से, ये गलती हुआ, ये गलती हुआ, ये गलती हुआ, तो वो गलती सब लिख लीजिए और डेली उस गलती को बस खाली पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए। तब आप देखेंगे एग्जाम तक आपके पास सौ दो सौ पॉइंट्स इकट्ठा हो गए हैं और बस खाली वो गलतियां पढ़ते जाइए। एग्जाम में आप वो सब गलती तो दोबारा नहीं करेंगे, ठीक है। एमएस वर्ड का टाइपिंग, ये सब पे बहुत ज्यादा ध्यान देना है, मैं आपको बता रहा हूं। और सिलेबस पूरा हुआ हो नहीं हुआ हो, पास्ट एग्जाम पेपर करना चालू कर दीजिए, ठीक है, पास्ट एग्जाम पेपर करना चालू कर दीजिए। उसके बाद में एग्जाम में कोई भी टाइप का अनफेयर मींस को अडॉप्ट मत कीजिएगा, मैं आपको पहले ही बता देता हूं, इससे कुछ फायदा नहीं होगा। एक नंबर, आधा नंबर, पौना नंबर, दो नंबर की वजह से अपना करियर से हाथ धो बैठेंगे, ठीक है। तो प्लीज कोई भी टाइप का अनफेयर मींस को हम लोग को अडॉप्ट नहीं करना है, फेल हो जाएंगे मंजूर है, लेकिन इस टाइप का कोई भी काम हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। तो कुछ भी अगर होता है तो वो लोग का पूरा कैमरा रहता है, तो उसमें पूरा चीज आ जाता है, तो ऐसा कुछ भी दिमाग मत लगाइएगा कि भाई आ, चलो हम लोग ये कर लेते, वैसा कुछ मत करिएगा, ठीक है। जो पेपर्स में हल्का फुल्का थियोरी है, जैसे सी बी टू में थोड़ा बहुत आपको आ, माने याद करने जैसा चीज है, CM2 में है, सी बी वन में है, ठीक है, सी पी वन में है, तो इन सब पेपर्स के लिए मैं आपको हमेशा रेकमेंड करूंगा डेली रीड करिए, ठीक है, डेली रीड करिए। और अभी भूख प्यास सब भूल जाइए, आने वाला एक महीना आप एक चीज सोच के देखो, इसके बाद में एग्जाम होगा नवंबर में, तो क्यों वो पेपर को हम लोग दोबारा और पांच महीना खींचेंगे, सोच के देखिए। अभी आपका जब एग्जाम हो रहा है, एकदम बोनस अटेम्प्ट है, फिर अपने नवंबर में नया पेपर के लिए पढ़ेंगे, ये सोच के पढ़िए। तो अभी क्या है, अभी आपके मन में आएगा नहीं भाई छोड़ देते हैं, नवंबर में अच्छे से दे देंगे, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं होगा, उससे कुछ भी नहीं होने वाला है। आपके पास में अभी इतना टाइम है कि आप अच्छे से पढ़ के पूरा पेपर को फाड़ सकते हैं, ठीक है। आप ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, किसी का पचास परसेंट हुआ होगा, किसी का साठ हुआ होगा, किसी का अस्सी हुआ होगा, किसी का नहीं हुआ। आप पहले एग्जाम का फॉर्म भरे, मतलब एग्जाम देना है, सीधा सा बात यही है, ठीक है। एग्जाम तो देना ही देना, और एग्जाम से डरना नहीं है, एकदम खुश मन से एग्जाम देना है। उसके लिए हम लोग को पढ़ना है।
ठीक है, उसके लिए हम लोग को पढ़ना है। अभी इतना बढ़िया रिजल्ट हो रहा है IAI से, कुछ बोल नहीं सकते रिजल्ट के बारे में, ठीक है। अभी अभी निकाल लो जितना पेपर निकालना है, ठीक है, IAI का अभी फिर जैसे आ, उनका आ, अभी जैसे क्या है कि हम लोग मॉक टेस्ट अपलोड कर चुके हैं, हम आप लोग सबको जितने भी यहाँ पर है, 25 लोग यहाँ पर है, सबको हमारे मॉक टेस्ट पोर्टल का एक्सेस मिला होगा, सबको हमारे मॉक टेस्ट पोर्टल का एक्सेस मिला होगा, ठीक है। मॉक टेस्ट पोर्टल में हमने फुल मॉक्स अपलोड कर दिए हैं, मॉक टेस्ट पोर्टल में हमने फुल मॉक्स अपलोड कर दिए हैं। तो टोटल में टोटल में 12 मॉक्स हमने अपलोड कर दिए हैं, ठीक है। 6 पेपर ए के, 6 पेपर बी के, जैसे CP2 CP3 जिसका है उन लोग के लिए मैं CP2 3 के लिए तीन तीन मॉक्स है पूरे, ठीक है। जैसे CP2 में टोटल में 6 मॉक हो जाएगा, 3 पेपर ए का, 3 पेपर बी का, ठीक है। सेम गोज फॉर CP1, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे जैसे CB1 का जो एग्जाम है, ठीक है, CB में हमने टोटल में 6 मॉक अपलोड कर दिए हैं। आप लोग मॉक पोर्टल में जाके एग्जाम दीजिए, ठीक है, सारे के सारे पेपर्स आपको चेक होके मिल जाएंगे, ठीक है, चेक होके मिलेगा आपको, पूरा फीडबैक मिलेगा, ठीक है, आपको पूरा फीडबैक मिलेगा कि आपका क्या गलती हुआ है, कैसे हुआ है। तो ये मॉक देना बहुत जरूरी है मॉक पोर्टल पे, ठीक है। मॉक पोर्टल पे अगर आप मॉक दे देंगे तो हम लोग आपको पूरा आपका गलती चेक करके बता देंगे कि हाँ भैया आपका यहां पर ऐसे ये मिस्टेक हुआ है, एग्जाम में ये गलती मत करिएगा, ठीक है। लेकिन आपको जो फीचर दिया जा रहा है आप लोग यूज ही नहीं करेंगे उस चीज को। आप लोग अगर उस चीज को यूज नहीं करेंगे तो फिर उसका क्या फायदा, ठीक है। अगर आपको रात में बोर लग रहा है, रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। कुछ नया पढ़ने का मन नहीं कर रहा तो चैप्टर खोले, कॉपी खोला, तीन चार तो सम्स बना लिया, ठीक है। लास्ट आप लोग के पास में अगर और टाइम है तो आप लोग और क्या कर सकते हैं, मैं आप लोग को और बताता हूं, ठीक है। और क्या कर सकते हैं, देखिए तरीके बहुत सारे हैं। तो IFOA में हम लोग IFOA का IFOA का लास्ट 5 टर्म्स का पेपर कर लीजिए। हालांकि मैं पूरा क्लास में करवाता ही हूं, IFOA का तो हमारा कंपाइलर में है ही, तो लास्ट मैंने अराउंड 20 टर्म के पेपर आप लोगों को करवा रखे होंगे। बट अगर किसी को ये है कि नहीं भाई मेरे पास टाइम कम है, तो एटलीस्ट लास्ट 5 से 6 टर्म का IFOA का पेपर आपको कर लेना है, ठीक है। 5 से 6 टर्म का। अगर मान लो कोई एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको लगता है भाई 2-3 दिन लग जाएंगे, तो अभी इतना टाइम नहीं है कि हम लोग 2-3 दिन में एक टॉपिक कंप्लीट करें, नहीं, जिससे 5-6 नंबर का आएगा उसमें 2-3 दिन लगा के अभी ये टाइम में हम लोग को क्या करना है, किस तरीके से उसको एक बार हम लोग कवर अप करें ताकि हम लोग पूरा सिलेबस में डिस्ट्रीब्यूटेड एफर्ट दे पाए, ताकि हम लोग को पूरा सिलेबस में आप लोग समझिए, आज मान लीजिए आपका 2 चैप्टर पेंडिंग रह गया, ठीक है, उस 2 चैप्टर को करने में अगर आपको 5 दिन लग गए तो ये बेवकूफी है, इस टाइम पे ये बेवकूफी है, मैं तो बोलूंगा, ठीक है। नॉलेज पूरा होना जरूरी है, लेकिन इस टाइम पे ये बेवकूफी है। तो आप लोग क्या करना पड़ेगा, आप लोग को किस तरीके से उसको, वैसे तो ऐसा कुछ है नहीं कि जिसमें 5 दिन लग जाएंगे, तो हम लोग का कॉन्सेप्ट के वीडियोस उसको देख के पूरा चीज को समझ लीजिए और एटलीस्ट उसमें आप 7-8 सम्स मिनिमम बना लीजिए ताकि आए तो आप उस चीज को कर पाए, ठीक है, आए तो आप उस चीज को कर पाए, इक्वल प्रॉपर एलोकेशन। अब कोई कोई दिन आप लोग मान लीजिए एवरेज में मैं आपको बता रहा हूं, आपको आने वाले जो 20 दिन मिनिमम टाइम सबके पास में है, ठीक है, बाकी तो सबका अपना अपना रूटीन है, मैं आपको एवरेज में बता रहा हूं आपको 10 से 12 घंटे पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। और जो लोग जॉब में हैं, अगर मान लीजिए सुबह आपको मिनिमम 3 घंटा पढ़ना पड़ेगा और शाम को जॉब से आने के बाद में आपको 3 घंटा मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं। और आप लोगों को वीकेंड में तो आप लोगों को सांस लेने का भी टाइम नहीं मिलना चाहिए इतना, ठीक है। वीकेंड आप लोग नहीं, अपना लीव्स को पूरा प्लान करिए, ठीक है। जो लोग भी वर्किंग है डरिए मत, ऑफिस में बोलिए कि मेरा एग्जाम है, मेरे को लीव्स चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम सबसे ऊपर है, एग्जाम से ऊपर कुछ भी नहीं है, मैं तो ये हमेशा बोलूंगा, ठीक है। तो लीव्स को पूरा प्रॉपरली अभी से लेना स्टार्ट करिए। टुवर्ड्स the end आप सोचेंगे मैं लास्ट का एकदम पूरा एक संग लेके फाड़ दूंगा, वैसा नहीं फाड़ दूंगी, वैसा नहीं होता है, ठीक है। तो अभी क्या है, धीरे धीरे करके लीव, जैसे मान लीजिए हफ्ता में दो दिन दो दिन करके लीव लेंगे तो क्या होगा, आपको पढ़ने का टाइम मिलेगा, ठीक है। आपका सिलेबस धीरे धीरे कवर अप होते रहेगा ना, आपको कॉन्फिडेंस आएगा अंदर से। जो वर्किंग लोग हैं उनके लिए मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं दिन में छह घंटा पढ़ना मैंडेटरी है। और जो लोग कॉलेज स्टूडेंट्स है, जो लोग का कोई काम नहीं है अभी, वो लोग को तो बारह घंटा के नीचे बात ही नहीं बनना चाहिए, ठीक है। बारह घंटा के नीचे बात ही नहीं बनना चाहिए वो लोग का, मैं आपको एकदम सीधा सा बात बता देता हूं, ठीक है। तो ये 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 बेसिकली प्लान है पूरा, ठीक है। उसके अलावा उसके अलावा मैं बार बार यही चीज बोलूंगा कि आप लोग प्लीज IAI का पेपर्स पे फोकस करिए। IAI का पेपर्स, IAI से अगर आपको एग्जाम क्लियर करना है, उसका सबसे बड़ा जो कॉन्फिडेंस आता है वो आपका IAI का पेपर करके ही आता है, ठीक है। अब जैसे एग्जाम में ऐसा हो सकता है कि भाई 20 नंबर का कुछ अननोन आ गया तो उसके पीछे थोड़ी ना पड़ेंगे, उसके पीछे पढ़ना नहीं है। पहले जो 80 नंबर का हम लोग को आता है पहले उसको करना है। एग्जाम में पास कितना है, 50 नंबर, तो अगर आप 80 नंबर भी पूरा कर दिए तो भी आप पास हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखिएगा। Don't now don't run after extreme topics. Extreme topics का मतलब क्या होता है, जो हो गया हो गया, लेकिन अभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई जो एकदम कभी जीवन में नहीं आया, आ सकता है, नॉलेज के लिए पढ़ना जरूरी है, लेकिन अभी का बात करिए ना, 20 दिन अभी एग्जाम में बचा है, अगर ऐसा कुछ है कि जो छूट रहा है तो एक बार के लिए उसको हल्का फुल्का कवर अप करके उससे दो तीन सम्स बना के हम लोग को आगे बढ़ना है, ठीक है। ये चीज दिमाग में रखिएगा अपना। और, और अभी, <clears throat> अभी सबसे बड़ा बात जो है, आपको दिन में मैं बता देता हूं, मैं अपने सीए फाइनल के टाइम पे कैसे पढ़ता था। मतलब सुबह 30 मिनट्स तो देखिए आपको थोड़ा अपना फिजिकल एक्सरसाइज को देना पड़ेगा, ठीक है। आप योगा कर लीजिए, आप बैठे रहिए ऐसे करके आंख बंद करके, तो आपको थोड़ा आपका माइंड फ्रेश होगा, ठीक है। तो आप योगा कर सकते हैं या फिर आप दौड़ सकते हैं। आप, मैं जैसे शाम को थोड़ा सा वॉक करता था, ठीक है, तो वो क्या है कि 30 मिनट्स एटलीस्ट आपको अपना शरीर को देना पड़ेगा, क्योंकि घर पे पूरा दिन बैठ बैठ के पढ़ रहे हैं या फिर काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो एकदम फिजिकल एक्टिविटी बंद हो जाता है, उससे इंसान का माइंड ब्लॉक हो जाता है, ठीक है। तो 30 मिनट्स आप अपने आप को दीजिए, ठीक है। उसके बाद में मैं सबसे बड़ा बात यही बोलूंगा कि अभी पूरा सोशल मीडिया अपना फोन से हटा दीजिए, ठीक है।
पूरा जो सोशल मीडिया है उसको डिलीट कर दीजिए, Facebook delete, Instagram delete, WhatsApp delete, सब कुछ डिलीट। खाली हम लोग का जो टेलीग्राम का जो ग्रुप है वो आपको दिन में तीन से चार बार खोल के देखना है, ठीक है। बाकी आप सब हटा दीजिए। अभी आपको आगे पीछे कुछ नहीं देखना चाहिए, सिर्फ आपको आपका एग्जाम देखना चाहिए बस, कि भाई मेरा आने वाला बीस दिन में एग्जाम है, मैं कैसे करके इसको क्लियर कर सकती हूँ या फिर कर सकता हूँ, सिर्फ उस पर आपको दिमाग लगाना। और आपको पता है कि आप कर सकते हैं, लेकिन आपको अंदर से नहीं आ रहा है, आपको अंदर से ऐसा लग रहा है नहीं भाई मेरे से नहीं हो पाएगा, बीस ही दिन बचा है, छह महीने और लेके पढ़ लेंगे, ऐसा कोई बात नहीं है। नहीं तो हर फेलियर टॉपर होता, ये बात याद रखिएगा। टाइम ज्यादा होना ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास टाइम ज्यादा होगा तो आप एकदम रैंक वन ले ही आएंगे, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। तो मैं तो यही बोलूंगा कि इसी टर्म में एग्जाम अपने को क्लियर करना है और नवंबर में मिलकर नया पेपर पढ़ेंगे, ठीक है। तो सोशल मीडिया सबसे पहले अपना फोन से हटा दीजिए, सोशल मीडिया से एकदम नहीं देखना है। उसके बाद में जब आप बैठ रहे हैं तो फोन को पहला बात तो आप हटा दीजिए, ठीक है। फोन सबसे बड़ा लाइफ में डिस्ट्रैक्शन है, ठीक है। जो भी हो, भैया, मम्मी, पापा, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, जो भी है, सबको बोलिए कि भाई अभी आने वाला एक महीना हम कुछ नहीं करेंगे, आने वाला एक महीना हमको कुछ नहीं चाहिए, हमको सिर्फ मेरा पढ़ाई पे फोकस करना है, ठीक है, मेरा जीवन है ये। तो अभी, अभी आपको सिर्फ आने वाला एक महीना इसके बारे में सोचना है। तो जब आप बैठ रहे हैं तो मिनिमम सिटिंग आपका दो घंटे का होना चाहिए, ठीक है। जिस दिन आप इसको अचीव कर लेंगे, मतलब समझ लीजिए आप फर्स्ट स्टेप अचीव कर लिए, ठीक है। तो मिनिमम आप जब बैठ रहे हैं तो डेढ़ से दो घंटे का एक सिटिंग होना चाहिए। फिर बीच में आप थर्टी मिनट्स, थर्टी मिनट्स का आप एक ब्रेक ले सकते हैं, छोटा सा टी ब्रेक हो गया, ठीक है, या फिर कोई भी टाइप का एक थर्टी मिनट्स का ब्रेक ले लिए, तो उससे क्या है आपको थोड़ा सा रिलैक्स लगेगा, ठीक है। आप कुछ भी देख लिए, ठीक है। और अभी मतलब, अभी मतलब बाहर नहीं जाना है, ठीक है। अभी अभी फ्रेंड्स बोल रहे हैं बर्थडे पार्टी है, एनिवर्सरी पार्टी है, मतलब शादी है, ब्याह है, कुछ नहीं सोचना है अभी, ठीक है ना। अभी थोड़ा घर पे रह के पढ़ना है अपने को, ठीक है। आप लोग को ऐसा लगता है भाई तीन घंटा, तीन घंटा चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन घंटा से ही दो नंबर कम आएगा और उससे आप लोग फेल हो सकते हैं, ठीक है। I am a victim of that, इसलिए मैं बता रहा हूं कि अभी एकदम बाहर बाहर नहीं जाना है, ठीक है। तो और, और ज्यादा दोस्त लोग से भी कंपेयर नहीं करना है अभी इस टाइम पे। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है, हम लोग सबको फोन में तेरा कितना हुआ, तेरा कितना हुआ, ये सब नहीं करना है अभी, अभी इस टाइम पे ये सब नहीं करना है, ठीक है। अपने पे ध्यान दीजिए, अपना पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और डरिएगा मत एग्जाम से कि नहीं भाई मेरा दोस्त तो चार बार रिवीजन कर लिया है, दो बार रिवीजन कर लिया है तो उसका हो जाएगा, मेरा नहीं होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। चार बार पढ़ लिए तो ही होगा, ऐसा कोई बात नहीं। आप क्या पढ़े हैं उसमें वो मैटर करता है। आप दो बार अच्छे से भी पढ़ के भी एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो वैसा कोई बात नहीं है। तो बीच बीच में हल्का फुल्का छोटा छोटा सा ब्रेक लेंगे। और कभी आपका हो सकता है ऐसा कि नहीं भाई आज तो मेरे को पढ़ने का इच्छा कर ही नहीं रहे, ठीक है, एक घंटा आप मत पढ़िए, देखिएगा ऑटोमेटिक आपको पढ़ने का इच्छा करेगा, ठीक है। तो वैसा नहीं होना चाहिए कि भाई एकदम आ, जबरदस्ती खाली किताब लेके बैठे, वैसा नहीं, ठीक है। तो ये चीज दिमाग में रखिएगा अपना।
कि भाई अगर कोई दिन ऐसा हो सकता है कि पढ़ने का इच्छा नहीं कर रहे तो घंटा दो घंटा किताब बंद कर दीजिए, एक पिक्चर देख लिया अपना डेढ़ दो घंटे का, ठीक है। या फिर मान लो उस समय जब तुमको पढ़ने का एकदम इच्छा नहीं कर रहा है तब तुम चला गया दोस्त लोग के संग घंटा भर बाहर चला गया, वो चीज ठीक है। लेकिन, लेकिन आ, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि नहीं भाई आ, मतलब एकदम जबरदस्ती एकदम पूरा कर रहे हो, वैसा नहीं, लेकिन हाँ पढ़ना है और वो कवर अप करना है, ठीक है। रात में जग के पढ़िए, सुबह जल्दी उठ के पढ़िए, लेकिन एकदम पूरा बढ़िया से आपको पूरा प्रिपरेशन अपना करना है, ठीक है। ये चीज दिमाग में रखिएगा अपना। उसके बाद में, उसके बाद में आपको मैं एक चीज बता देता हूं, एग्जाम में हो सकता है कि भैया मान लो एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन में मान लीजिए पांच तो पार्ट है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, इसका ऐसे पांच तो सब पार्ट है, तो हो सकता है आपको पहला सब पार्ट ना आए, तो लेकिन बाकी तो करेंगे ना। ऐसा नहीं होता है कि पहला वाला में मान लीजिए रॉन्ग आंसर आ गया तो आपका पूरा जीरो मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता। प्रोसेस पे मार्क्स होता है, स्टेप पे मार्क्स होता है, तो ज्यादा से ज्यादा स्टेप दिखाना, वर्किंग नोट्स लिखना, ये सब सब आप अपने अंदर में नहीं लाएंगे तो नहीं होगा, ठीक है। मान लीजिए टेबल बुक से कोई वैल्यू ले रहे हैं तो उसको लिखना, कोई फॉर्मूला का अगर आंसर लिख रहे हैं तो उस फॉर्मूला को कोट करके फिर उसमें वैल्यू डाल के लिखना, तो ये सब चीज से क्या होता है, अपना प्रिपरेशन लेवल बेटर होता है, ठीक है। ये चीज, ये चीज आ, आ, हम लोग को यहाँ पर प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और एक बार में पेपर को पूरा एकदम बढ़िया से रीड कर लेंगे, क्वेश्चन पेपर को एकदम पूरा बढ़िया से रीड कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि ऐसा बहुत बार होता है कि शुरू का पहला तो क्वेश्चन टफ है और नीचे नीचे जब जाएंगे देखेंगे अरे ये तो मेरे संग क्या हो गया, ये आगे वाला तो बहुत ही इजी था। तो एक बार एग्जाम में जब पेपर आएगा पहले एक बार पूरा पेपर को एकदम रीड कर लेंगे और स्टार्ट उसी से करेंगे जो हमको सबसे अच्छा आता है, ठीक है ना। तो स्टार्ट उसी से करेंगे जो हमको सबसे अच्छा आता है। जैसे बहुत सारे पेपर में कमेंट्स होता है तो उस कमेंट्स वगैरह को हम लोग को पूरा प्रॉपरली रीड करना है कि भाई कमेंट्स वगैरह हम लोग अच्छे से लिखेंगे, दो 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 करके बीस नंबर का कमेंट्स आ जाता है पेपर में, तो सारा कमेंट्स को एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। प्रिपरेशन तो इसी तरीके से होगा ना। एंड अगर आप रिविजन, जैसे हम लोग एक समरी बुक बनाए हैं, ठीक है, तो वो समरी बुक अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो हम लोग आपके ग्रुप में पोस्ट कर देंगे, ठीक है। तो वो समरी बुक को आप लोग पूरा रीड कर सकते हैं, हर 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 आ, मतलब हर का हमने बनाया है, ठीक है, हर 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 सब्जेक्ट का हमने समरी बुक बनाया है, तो वो समरी समरी आप लोग रीड करिए, तो उससे क्या होगा आप लोग को और आ, मतलब आ, बेटर प्रिपरेशन हो सकता है आप लोगों का, ठीक है। तो ये एक चीज है। And please always try का बैलेंस, आपको एक अच्छा नींद लेना है एवरी डे, आपको छह घंटे सोने हैं, ठीक है। कोई अगर ये बोलता है भैया हम तो दस घंटा से, तो फिर भाई तू छोड़ दे, जैसे जीवन में कुछ नहीं होगा अभी, ठीक है। अभी इतना क्रूशियल बात चल रहा है और उसमें अगर कोई बच्चा ये बोल रहा है कि सात घंटा सोना है, आठ घंटा, छह से सात घंटा फिर भी ठीक है, माने सात घंटा मैक्सिमम हम बोलेंगे, ठीक है। अभी ऐसा भी नहीं है कि तुम रात रात भर जग के पढ़ रहे हो और फिर तुम स्लीप नहीं ले रहे हो, उसका कोई फायदा नहीं है। तुम दस घंटा में मान लो दो घंटे का सिलेबस कर रहा है तो उसमें कोई बहादुरी वाला काम नहीं हुआ, ठीक है। तो बहुत बार हम देखते हैं बच्चा लोग जानबूझ के पांच बजे तक पढ़ता है ताकि स्टेटस डाल पाए, कुछ फायदा नहीं वैसा पढ़ के, ठीक है। तुमको पता है कि तुम एक्चुअल में क्या पढ़ा है and how much you have covered, that is important than कि भाई तुम कितना घंटा पढ़ रहा है, ठीक है। तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है।
ये चीज है। और जैसे मान लीजिए जो लोग का दो एग्जाम है, पेपर ए और पेपर बी, एक चीज हमेशा याद रखिएगा, या फिर जो लोग दो पेपर दे रहे हैं, एक चीज हमेशा दिमाग में रखिएगा, अगर ऐसा हो सकता है पेपर बी हल्का, पहला पेपर हल्का सा खराब चला जाए तो उसका इंपैक्ट हम लोग दूसरे में नहीं आने देंगे, ठीक है। ये चीज बहुत जरूरी है। आपका मान लीजिए पहला वाला पेपर में आपने साठ नंबर का अटेम्प्ट किया, अब आप सारा होप छोड़ के बैठ गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। पेपर भी अलग है, पेपर पेपर ए अलग है, तो पेपर बी का एग्जाम जैसा भी जाए उसका इंपैक्ट पेपर ए में नहीं आना चाहिए। इससे बचेंगे कैसे? एग्जाम के बाद डिस्कशन नहीं करेंगे। एग्जाम के बाद बहुत सारे लोग अपना सॉल्यूशन निकालेगा कि भाई आज का कुछ नहीं देखना है, पहले अपना एग्जाम पे फोकस करना है अपना, ठीक है। पहले जो दूसरा, अगर मान लो पेपर ए पहले होता है तो पेपर बी पे फोकस करना है, और पेपर बी होता है तो पेपर ए पे। तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखिएगा कि भाई हमको दोनों पेपर को इंडिपेंडेंटली देना है, या फिर अगर आप दो एग्जाम दे रहे हैं तो दोनों एग्जाम को हमको इंडिपेंडेंटली देना है। ये नहीं सोचना है कि भाई मेरा सीबी वन खराब चला गया तो अब सीबी टू में क्या होगा, ऐसा वैसा नहीं, ठीक है। एमसीक्यू को प्रॉपरली टाइम लेके करिएगा, जैसे सीबी वन में एमसीक्यू हल्का ट्रिकी आता है, ठीक है। एमसीक्यू अगर आपका सही हो गया ना तो फिर आप मतलब एग्जाम में मोटा मोटी आपका काफी अच्छा एक पोजीशन हो जाता है, ठीक है। तो एमसीक्यू वाला आपको ढंग से करिएगा, ऑप्शन सारा पढ़िएगा, ठीक है, ऑप्शन सारा पढ़िएगा। एमसीक्यू में हम लोग एलिमिनेशन मेथड से भी काम कर सकते हैं कि आप सारा आंसर डाल डाल के देख रहे हैं, आंसर डाल डाल के देखेंगे तो हो सकता है आपका सही समझ में आ जाएगा कौन सा इक्वेशन मैच कर रहा है वैसे करके, ठीक है। तो ये है। एंड अभी एकदम बाहर का नहीं खाएंगे, ठीक है, अभी कोई जंक नहीं खाएगा मेरा बच्चा लोग, ठीक है। अभी बाहर का खाने से क्या होता है ना, हम लोग को नींद आता है, ठीक है। तो एकदम बाहर का भी नहीं खाएंगे, एकदम नॉर्मल घर का खाना खाएंगे, तो उससे भी क्या होता है, आपको एनर्जी लाएगा शरीर में। अच्छा अच्छा चीज खाएंगे, फ्रूट्स खाएंगे, फल खाएंगे, ठीक है, वेजिटेबल्स खाएंगे और घर का खाएंगे, ठीक है, घर का बना हुआ खाएंगे। एक महीना अभी हम लोग बीमार होना अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम ठंडा नहीं खाना है, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम गर्म नहीं पीना है, तो ये सब बैलेंस अपने को बना के चलना है, खाना पीना पे ध्यान रखना है। अब जैसे मान लो हर टर्म में देखते हैं दो तीन बच्चे का तबीयत खराब हो जाता है एग्जाम के पहले, नहीं, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है, थोड़ा सा अपना माइंड और बॉडी को रिलैक्स रखना है, छोटा छोटा ब्रेक्स लेना है। ऐसा नहीं होगा कि भाई दो घंटा ब्रेक लिए फिर पंद्रह मिनट पढ़े, नहीं, दो घंटा पढ़ा, दस मिनट पंद्रह मिनट का ब्रेक लिया एंड then again start. अगर मान लो पेपर ए से बोर हो गए हो तो पेपर बी कर लो, पेपर बी से बोर हो गए हो तो कोई पेपर उठा के कर लो। तो इस तरीके से एक्टिव प्रिपरेशन करना है, रिजिड नहीं रहना है कि पहले पूरा खत्म करेंगे हम तो फिर रिवीजन करेंगे फिर, नहीं, वैसे नहीं होता, ठीक है। तो इसको एकदम ध्यान से रखना है और प्लीज बाहर का भी नहीं खाना है और एकदम छह से सात घंटे का ही सोना है, ठीक है। आठ घंटा जो लोग सो रहे हैं डेढ़ घंटा कम कर दीजिए, ठीक है। टाइम पे एक चेक रखना है कि भाई मैं पूरा दिन क्या कर रहा हूं, मैं पूरा दिन क्या कर रही हूं, ठीक है। ऑफिस में काम बहुत ज्यादा है, मैं समझ पा रहा हूं, लेकिन अभी ये टाइम नहीं है, अभी लास्ट का जो एक महीना है इसमें हम लोग को एकदम पूरा प्रॉपरली ढंग से टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज करते हुए चलना है। मैंने अपने लाइफ में आपसे ज्यादा एंजॉयमेंट किया, लेकिन एंजॉयमेंट कब करना है वो जरूरी है। अभी जब मेरा बच्चा लोग का एग्जाम आ रहा है, अगर इस समय हम घूमने चले जाएंगे तुमको कैसा लगेगा?
अभी जब तुम लोग का एग्जाम आने वाला है, मेरा डाउट क्लास लेने का टाइम आने वाला है, अभी हम घूमने चलेंगे तुम लोग को कैसा लगेगा? तो ये चीज समझना पड़ेगा कि एंजॉयमेंट कब करना है, एग्जाम के बाद करिए जो करना है, दो हफ्ता कोई आपको कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन अभी, अभी हम लोग एकदम भी एक सेकंड भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। And learn to say no, चाहे कुछ भी हो, चाहे कोई भी एकदम क्लोज हो, बोलेगा तुम नहीं आएगा तो देख लेना, ऐसा कुछ भी बोले मत सुनिए एकदम बात, ठीक है। अभी अपना पढ़ाई पे ही ध्यान दीजिए एकदम, और कुछ नहीं आप लोग को करना है, ठीक है। अगर किसी को कोई भी डाउट है तो मैं डाउट ले सकता हूँ तीन चार, अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, डाउट है, कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है तो पूछ सकता है, कुछ भी ऐसा पूछना है तो, ठीक है। मैं फिर से बोल रहा हूं, ठीक है, मॉक जो है ना, मॉक दोगे तभी हम तुम लोग को इवैल्यूएट कर पाएंगे। पूरा हमारा टीम और मैं मिलके चेक करते हैं मॉक पेपर। तो मॉक पोर्टल पे जो फुल मॉक अपलोडेड है ना, वो उसका मॉक दे दो, ठीक है। उसमें हम लोग को समझ में आ जाएगा कि तुम लोग क्या पढ़ा है, कितना पढ़ा है, कैसे पढ़ा है। उसमें हम लोग पूरा प्रॉपरली इवैल्यूएट करके तुम लोग को बता भी देंगे, ठीक है। आज ऐसा नहीं होना चाहिए कि एग्जाम के एक दिन पहले सबमिट किया है तो वो तो हम चेक नहीं कर पाएंगे ना, हमको मिनिमम हाथ में चार पांच दिन का टाइम दे के करना पड़ेगा। अगर मैं रफली बता रहा हूं, ठीक है, अगर मान लो किसी का एग्जाम है पच्चीस तारीख को, पंद्रह तारीख तक दिया समझ में आता है, वही जहां तुम बीस तारीख को देगा तो हड़बड़ी हो जाएगा। फिर अगर हम बता भी देंगे, चेक कर भी देंगे तो मेरा तो टाइम वेस्ट हो गया, लेकिन तुमको उसका एडवांटेज नहीं मिलेगा। आज हम कुछ तुमको इनपुट्स देंगे तो तुमको तो उसको प्रिपेयर करना पड़ेगा ना, तो उस तरीके से आप लोग मॉक दीजिए, ठीक है, एंड that's it. तो दिस, इस तरीके से हम लोग उसको पूरा प्लान कर सकते हैं। एंड हाँ, हम लोग नेक्स्ट वीक से ही सबका डाउट क्लास चालू कर देंगे, ठीक है। मेरे पास क्वेरीज आना चालू हो गया, कब से होगा क्लास, फिर नेक्स्ट वीक से रेगुलर ही क्लास होगा IAI का डाउट्स रिलेटेड, ठीक है। Thank you all of you for joining the session. हाँ बोलो प्रकाश। रफली फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो रहता है रफली। हम्म, हम्म, हाँ वो हम करवाएंगे। Thank you.